दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं बारिश में खिलने वाले बहुत ही एक खूबसूरत पौधे के बारे में, जो कि आप पौधा देख के पहचान गए होंगे, Rainlily का पौधा। बारिश में इसमें काफ़ी अच्छे में फ्लावरिंग होती है और इसको कह लें तो लेट समर, यानी कि जब सर्द गर्मियाँ जो है ढलान पे होती हैं और बारिश स्टार्ट होने वाली होती है, तब इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होती है और सर्दियों तक काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग होती है। दोस्तों, इसको लगाने के लिए आप इसकी सीड से भी इसे लगा सकते हैं। साथ में इसके जो बल्ब होते हैं, बल्ब से इन्हें ग्रो किया जाता है। जो बल्ब से लगाने का टाइम होता है वो बारिश से करीब एक आध महीने पहले, यानी कि आप जून स्टार्टिंग में लगा देते हैं तो आपको दो महीने बाद इसमें फ्लावर देखने को मिलने लग जाते हैं। हालांकि इस पौधे को आप सीड से पूरे साल ग्रो कर सकते हैं, पूरे साल में आप कभी भी इस पौधे को ग्रो कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको जल्दी फूल चाहिए तो जून स्टार्टिंग तक आप इसका अगर बल्ब को लगा देते हैं तो उससे आपको उसी साल फूल मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर आप अभी तक नहीं लगा पाए हैं तो इसको आप नर्सरी से ले सकते हैं। इसमें तीन कलर ऑप्शन बहुत ही इजीली मिल जाते हैं, व्हाइट, पिंक और येलो। ये आप जो दो कलर ऑप्शन मेरे पास देख रहे हैं, ये व्हाइट और इसमें व्हाइट पिंक है और ये येलो है। इसको लगाने के लिए आपको बहुत बड़े गमले की जरूरत नहीं है, छोटे गमलों में, छोटे पॉट में बहुत ही इजीली ग्रो करता है। आप ये जो सामने पॉट देख रहे हैं, ये मेरा रेक्टेंगुलर पॉट है। इसकी गहराई करीब छह इंच है, तो इसमें हम लगाएंगे इसे। ये पौधा एक पौधे से कई पौधे में मल्टीपल हो जाता है, इसके बल्ब जो है मल्टीपल होते रहते हैं, मल्टीप्लाई होते रहते हैं। तो आप चाहें तो एक पौधे से कई पौधे भी बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना होगा। अगर हमने इस पॉट में इस पौधे को लगा लिया है तो आप वेट कीजिए, जब ये पॉट भर जाता है फिर आप उसको निकाल के repoting कीजिए और बल्ब निकाल के अलग अलग सेपरेट पौधे बनाइए। फिर दोस्तों, जो हम बात करते हैं इसके लिए जो सॉइल मिक्स हमने तैयार किया हुआ है, Rainlily नाम से ही आप सबको पता होगा कि बारिश पसंद करने वाला, यानी कि मॉइस्चर के साथ चलने वाला पौधा है। पर जो मिट्टी हमें इसको देनी है वो होनी चाहिए वेल ड्रेन्ड। वेल ड्रेन्ड का मतलब जब भी हम इसमें पानी दें तो पानी इसमें टिके नहीं, होल्ड नहीं हो, पानी जो है निकल जाना चाहिए। तो उसके लिए जो मिट्टी आपको तैयार करनी है, मैं आपको बता दूं रेशियो, थर्टी परसेंट इसमें आप लेंगे compost, forty percent normal garden soil, twenty percent आप इसमें लेंगे रेत, बजरी मोटी वाली लें या पतली वाली लें। साथ में इसमें हम लेंगे दस परसेंट नीम खली और बोन मील, ये सारी चीज़ों का मिक्स। और इसको हम इस प्रकार से देखिए मिट्टी तैयार कर लेंगे और इस मिट्टी में हम इसे पौधे को लगा देंगे।
तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा Rainlily का पौधा लगकर तैयार हो चुका है। अब बात कर लेते हैं इसकी कुछ जो केयर है उसे कैसे करनी है हमें आगे। तो इसमें जो आपको वाटरिंग कर देनी है, वाटरिंग देखिए जैसे Rainlily नाम है इसका, बारिश इसको काफ़ी पसंद है, बारिश में काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग आती है इसमें। तो बस आपको जो ख्याल रखने की चीज़ है वो इतनी है कि इसमें पानी होल्ड नहीं होना चाहिए। बाकी आप रूटीन में इसमें वाटरिंग कर सकते हैं अगर बारिश नहीं होती है तो, तो पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा। तो ये जो आप देख रहे हैं पौधे, तो इनमें एक सिंबल मैं बताता हूँ आपको। देखिए जो टिप होती है वो ब्राउन हो रही होती है, तो इसके पीछे एक रीजन होता है, ये तो ओवर वाटरिंग होगा या फिर अंडर वाटरिंग। पौधा ओवर वाटरिंग हो तब भी शॉक में जाता है, स्ट्रेस आता है पौधे पे, या अंडर वाटरिंग होता है तब भी स्ट्रेस आता है। तो थोड़ा सा आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है कि पौधा ओवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग ना हो, जिससे कि पौधे की टिप ब्राउन हो रही है तो वहां से वो पौधा, पत्तियां वहां से खराब होती हैं। आप पत्तियों को रिमूव कर सकते हैं, नई ग्रोथ आएगी और फिर नए फूल बनेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें कंपोस्टिंग की। तो कंपोस्ट आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट दे सकते हैं। बहुत हैवी फीडर प्लांट नहीं है तो कंपोस्टिंग की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। आप चाहें तो कंपोस्ट टी बना के भी इसमें सर्व कर सकते हैं इस पौधे को, उसमें भी पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो इसमें सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइजर और साथ में थोड़ी मात्रा बोन मील की दे सकते हैं, जिससे ये पौधा पूरी सर्दी सर्दियों तक काफ़ी अच्छे से ग्रो करता रहेगा और ढेर सारे फूलों से भरा रहेगा। बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी प्लेसमेंट की। तो पौधे को फुल डे सनलाइट में, अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ रही है तो फुल डे सनलाइट में रखें, अदरवाइज अगर बहुत गर्मी पड़ रही है तो एक से दो बजे तक की धूप में रखें, पौधा काफ़ी अच्छा से ग्रो करता है। अभी फिलहाल रेनी सीजन चल रहा है तो आप सभी के यहाँ जो टेम्परेचर है वो डाउन ही होगा, तो इसे आप पूरे दिन की धूप दिखाएं जितनी भी निकल रही है, और बारिश का पानी पौधे में गिर रहा है, गमले में गिरना चाहिए, और जितना बारिश का पानी गमले में गिरेगा और ड्रेन होगा तो उससे पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रोथ होगा और पूरा गमला आपका जल्दी ही पूरे पौधों से भर जाएगा और उसमें ढेर सारे फूल बन के आएंगे। तो दोस्तों अगर Rainlily नहीं लगाया आपने तो जरूर लगा ले, बारिश में काफ़ी अच्छे से फूल देता है ये।